नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 30 मार्च गुरुवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। राजस्थान के सरकारी अस्पतालों में आज से इलाज, मरीजों को राहत। शौर्य, त्याग एवं बलिदान की गाथाएं राजस्थान के कण कण में। गहलोत मुख्यमंत्री ने दी राजस्थान दिवस पर शुभकामनाएं। जल्लूपुर खेड़ा से अमृतपाल का परिवार गायब, सोने का मुकुट, कनाडा के फूलों से सजावट। शाह बोले, यूपीए सरकार में मुझ पर मोदी को फंसाने का दबाव था। और अब खबरें विस्तार से। जयपुर के एसएमएस अस्पताल सहित अन्य अस्पतालों में डॉक्टर्स फिर से मरीजों को देखते हुए नजर आए। सुबह नौ बजे से रेजिडेंट्स ने एसएमएस अस्पताल सहित प्रदेश के अन्य सभी सरकारी अस्पतालों में अपना काम संभाला और मरीजों को देखा, जिससे मरीज और उनके परिजनों को राहत मिली। मरीजों और उनके परिजनों का कहना था कि वो पिछले कई दिनों से अस्पताल के चक्कर काट रहे थे, आज उनका इलाज हो पाएगा और दवा मिल पाएगी। वहीं दूसरी ओर राइट टू हेल्थ बिल के विरोध में चल रही हड़ताल को लेकर अब रेजिडेंट्स दो गुटों में बढ़ गए हैं। एक और जहां Jaipur association of resident doctors ने कल देर रात चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग के प्रमुख शासन सचिव टी रविकांत से हुई वार्ता के बाद हड़ताल समाप्त कर आज सुबह नौ बजे से अस्पताल में वापस लौटकर काम करने का ऐलान कर दिया है, तो दूसरी तरफ Jat joint residents action committee ने हड़ताल जारी रखने को लेकर लेटर जारी किया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राजस्थान दिवस की प्रदेशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं दी है। गहलोत ने कहा कि साहस, शौर्य, त्याग एवं बलिदान की गाथाएं राजस्थान के कण कण में रची बसी हैं। अपने गौरवशाली इतिहास और समृद्ध सांस्कृतिक विरासत से राजस्थान की विश्व में एक विशिष्ट पहचान है। मुख्यमंत्री ने कहा कि स्थापना से अब तक राजस्थान ने हर क्षेत्र में उल्लेखनीय प्रगति हासिल की है। विकास की प्रक्रिया को लगातार गति देते हुए हमारी सरकार प्रदेश को एक मॉडल स्टेट के रूप में विकसित कर रही है। गहलोत ने इस अवसर पर प्रदेशवासियों से प्रदेश को संपन्न, समृद्ध और खुशहाल बनाने में सक्रिय भागीदारी निभाने का आह्वान किया है। पंजाब पुलिस की ओर से अमृतपाल के खिलाफ शुरू की गई कार्यवाही के बीच उसका परिवार जल्लूपुर खेड़ा से लापता हो गया है। अमृतपाल के माता पिता और पत्नी कोई भी घर पर मौजूद नहीं है। बताया जा रहा है कि वे माता पिता और पत्नी सभी पुलिस की निगरानी में हैं, लेकिन कहाँ हैं इसके बारे में पुलिस कुछ भी जानकारी साझा नहीं कर रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बुधवार दोपहर अमृतपाल सिंह के श्री अकाल तख्त साहिब पर पहुंचकर सरेंडर करने की सूचना फैल गई थी। यही समय था जब अमृतपाल के माता पिता व पत्नी को आखिरी बार उनके आसपास के लोगों ने देखा था। भगवान राम के जन्म के लिए अयोध्या सज धज कर तैयार है। श्री राम जन्मभूमि में रामलला थोड़ी देर में प्रकट होंगे। रामलला की रामनवमी पर पहली तस्वीरें सामने आई हैं। इसमें रामलला पीले वस्त्र, सोने का मुकुट और हार पहनाया गया है। अस्थायी राम मंदिर में ये आखिरी जन्मोत्सव है। पहले साल यानी 2024 की रामनवमी से पहले रामलला नए मंदिर में विराजमान हो जाएंगे। श्री राम का मंदिर 1800 करोड़ रुपए से बन रहा है। राम जन्मभूमि दरबार सहित पूरे मंदिर को 50 क्विंटल फूलों से सजाया गया है। सजावट के लिए हरी पत्तियां असम ओडिशा से मंगवाई गई हैं। गेंदा फूल कोलकाता जबकि ऑर्किड कनाडा से मंगाए गए हैं। जन्मभूमि के अलावा कनक भवन, श्री राम वल्लभा कुंज, लक्ष्मण किला और हनुमत निवास समेत रामनगरी के दस हजार मंदिरों में सुबह से भजन कीर्तन चल रहा है। यहाँ प्रभु के प्रकट होने के साथ सोहर की गूंज सुनाई देगी। गृह मंत्री अमित शाह ने बुधवार को कहा कि यूपीए शासन के दौरान उन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फंसाने का दबाव डाला गया था। अमित शाह एक न्यूज चैनल के प्रोग्राम में बोल रहे थे। इस कार्यक्रम में अमित शाह से सवाल पूछा गया था कि विपक्ष लगातार केंद्र सरकार पर एजेंसियों के दुरुपयोग का आरोप लगा रहा है। इस पर शाह ने कहा कि यूपीए शासन के दौरान सीबीआई ने उन्हें फेक एनकाउंटर केस में पूछताछ के लिए बुलाया था। इसके बावजूद भाजपा ने कभी हंगामा नहीं मचाया। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने रामनवमी के पावन पर्व पर प्रदेशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं दी है। गहलोत ने कहा कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने सत्य, धर्म, त्याग और न्याय की राह पर चलकर जो आदर्श स्थापित किए वे सभी के लिए अनुकरणीय हैं। इस पुनीत अवसर पर हम सब प्रभु श्री राम के आदर्शों को आत्मसात कर समाज में समरसता और भाईचारा बनाए रखने में सक्रिय भूमिका निभाएं। मुख्यमंत्री ने प्रदेशवासियों का आह्वान किया कि वे इस पुनीत अवसर पर भगवान श्री राम के आदर्शों को आत्मसात कर समाज में समरसता बनाए रखने और देश एवं समाज की उन्नति में सदैव समर्पित रहने का संकल्प लें। जिला कलेक्टर तथा राजस्थानी व हिंदी के चर्चित साहित्यकार डॉक्टर जितेंद्र कुमार सोनी को उनकी कथाकृति भरखमा के लिए राजस्थानी भाषा, साहित्य एवं संस्कृति अकादमी bikaner की ओर से वर्ष 2022-23 का मुरलीधर व्यास राजस्थानी कथा साहित्य पुरस्कार दिया जाएगा। इसकी घोषणा बुधवार शाम अकादमी अध्यक्ष शिवराज छंगाणी ने की। हनुमानगढ़ जिले के धन्नासर गांव के डॉक्टर सोनी अभी अलवर जिला में कलेक्टर हैं। उनकी उम्मीदों के चिराग, रेगमाल, हिंदी कविता संग्रह, रणखार, राजस्थानी कविता संग्रह, भरखमा, राजस्थानी कहानी संग्रह, यादावरी, हिंदी डायरी, एडियोस, हिंदी कहानी संग्रह, मारे पांतीरा पाना, प्रसिद्ध कवि हरिभजन सिंह रेणु के पंजाबी कविता संग्रह का राजस्थानी अनुवाद आदि कृतियां प्रकाशित हुई हैं। राजस्थान की पहली तेज रफ्तार ट्रेन वंदे भारत बुधवार को शाम चार बजकर पचास मिनट पर अजमेर से दिल्ली ट्रायल के लिए भेजा गया। ये ट्रेन का तीसरा ट्रायल है। इसमें गति, सुरक्षा और अन्य सुविधाओं को चेक किया जा रहा है। पहले अजमेर से आबू रोड, दूसरे ट्रायल में अजमेर से दिल्ली और तीसरे ट्रायल में बुधवार को फिर से दिल्ली तक ट्रेन चलाई जा रही है। इस ट्रेन में कवच तकनीक यानी ट्रेन कॉलिजन अवॉइडेंस सिस्टम का यूज किया गया है ताकि दो ट्रेनों के बीच भिड़ंत नहीं हो सके। इसमें एक लोको इंजन दूसरे लोको इंजन के सामने आने की स्थिति में 380 मीटर की दूरी पर ही रुक जाता है। शिक्षा विभाग की ओर से छात्र छात्रा खिलाड़ियों को तराशने के लिए स्कूलों को तीन करोड़ इकतालीस लाख पैंसठ हजार रुपए की स्पोर्ट्स ग्रांट जारी की गई है। ये ग्रांट दो हज़ार आठ सौ छियालीस प्राथमिक, उच्च प्राथमिक और माध्यमिक व उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए जारी की गई है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि इस राशि से स्कूलों को खेल सामग्री तो मिल जाएगी, लेकिन एक हज़ार ग्यारह स्कूलें ऐसी हैं जहां खेल मैदान ही नहीं हैं। प्राथमिक स्कूलों को ये राशि पाँच हज़ार रुपये प्रति स्कूल, उच्च प्राथमिक के लिए नौ हज़ार प्रति स्कूल और माध्यमिक व उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए ये राशि पच्चीस हज़ार रुपये की जारी की गई है। अलवर में भी स्कूलों के लिए ग्रांट जारी की गई है।
देश में बिजनेस और मौज मस्ती के लिए ट्रैवल बढ़ रहा है। इसके चलते टूर एंड ट्रैवल सेक्टर 31 मार्च को खत्म हो रहे वित्त वर्ष में मुनाफे में आने को तैयार है। इससे पहले ये इंडस्ट्री लगातार दो साल घाटे में थी। रेटिंग एजेंसी क्रिसिल के मुताबिक चालू वित्त वर्ष में प्रमुख ट्रैवल कंपनियों को 6 से 7 फीसदी मुनाफा हो सकता है। इनकी कमाई भी कोविड पूर्व स्तर के 90 प्रतिशत तक पहुंचने का अनुमान है। क्रिसिल की रिपोर्ट में कहा गया है कि वित्त वर्ष 2020-21 में टूर एंड ट्रैवल कंपनियों का ऑपरेटिंग घाटा 25.8 प्रतिशत तक पहुंच गया था। पंजाब अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने 710 पदों पर पटवारी की भर्तियां निकाली है। इसके लिए ग्रेजुएट उम्मीदवार 2 अप्रैल तक पंजाब अधीनस्थ बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकेंगे। उम्मीदवारों का सिलेक्शन प्री और मेंस एग्जाम के आधार पर किया जाएगा। इसमें सेलेक्ट होने पर उन्हें हर महीने तिरसठ हजार दो सौ रुपये तक की सैलरी दी जाएगी। इंदिरा गांधी नहर में साठ दिन तक चलने वाली नहरबंदी शुरू हो चुकी है। पंजाब और राजस्थान के हिस्से वाली नहर में इस बार तीसरे साल भी मरम्मत करवाई जा रही है। पहले इस नहरबंदी को सत्तर दिन तक किया जाना था, लेकिन भीषण गर्मी और आगामी दिनों में पेयजल संकट को देखते हुए इसे 10 दिन कम कर दिया गया है। 40 दिन तक जोधपुर को पीने के पानी नहर और कैनाल में पौंडिंग के जरिए मिलता रहेगा। खास बात यह है कि पिछले तीन साल से जोधपुर में हर 10-15 दिन में एक दिन का वाटर शटडाउन देख रहा है और वो अगले एक साल तक और जारी रहेगा। अजमेर के विजयलक्ष्मी पार्क के निकट संचालित इंदिरा रसोई में एक ही व्यक्ति की दो बार फोटो लिए जाने का मामला सामने आया है। शिकायत मिलने पर नगर निगम के डिप्टी मेयर नीरज जैन बुधवार रात मौके पर पहुंचे और बड़े घोटाले का आरोप लगाया। उन्होंने इस संबंध में जिला कलेक्टर एवं नगर निगम आयुक्त से जांच कराने की मांग की है। डिप्टी मेयर नीरज जैन ने बताया कि बुधवार रात एक व्यक्ति ने उन्हें कॉल कर बताया कि वो विजयलक्ष्मी पार्क के निकट इंदिरा रसोई में भोजन करने आया है। यहाँ उसकी दो बार फोटो ली गई है। पाली शहर में गुरुवार सुबह जैन युवा संगठन की ओर से महावीर जयंती के उपलक्ष्य में अहिंसा मैराथन रैली निकाली गई, जो अहिंसा सर्कल से रवाना होकर शहर के विभिन्न मार्गों से होते हुए वापस अहिंसा सर्कल पर पहुंचकर संपन्न हुई। रैली में बड़ी संख्या में जैन समाज बंधु और बच्चे शामिल रहे। पहले तीन स्थान पर आने वाले बच्चों को गिफ्ट देकर सम्मानित किया गया। सुबह सवा छह बजे सेशन कोर्ट के निकट से पैदल अहिंसा मैराथन रैली को कांतिलाल दीपक छाजेड़ ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। भर्ती परीक्षाओं को लीक प्रूफ बनाने के लिए राजस्थान लोक सेवा आयोग बड़ा कदम उठाने जा रहा है। परीक्षाओं में नकल और दूसरी गड़बड़ियों को रोकने के लिए ऑनलाइन परीक्षा कराने की तैयारी है। हालांकि शुरुआत अभी छोटी परीक्षाओं से होगी। ऑनलाइन फॉर्मेट को समझने के लिए आरपीएससी का एक मेंबर पिछले दिनों केरल जाकर आया है। वहां की स्टडी के बाद राजस्थान में उसी पैटर्न को लागू करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके लिए आयोग अजमेर में ही ऑनलाइन परीक्षा सेंटर बना रहा है। एडीए ने आयोग को घूघरा में करीब दस हजार वर्ग मीटर जमीन निःशुल्क उपलब्ध कराई है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।